नगर की सीमा से लगे औद्योगिक क्षेत्र कंजुना पठार एवं नवीन गल्ला मंडी के सामने राजस्व विभाग की करोड़ों भूमि पर हुए अतिक्रमण के खिलाफ प्रशासन की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। उक्त कार्रवाई में एसडीएम राजेश मेहता, तहसीलदार यशवर्धन सिंह, देहात थाना प्रभारी बीडी वीरा के साथ बड़ी संख्या में पुलिस विभाग एवं राजस्व विभाग का बल मौके पर मौजूद रहा।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की मंशा अनुसार पूरे प्रदेश में चल रहे अतिक्रमण के खिलाफ अभियान में आज स्थानीय प्रशासन द्वारा बड़ी कार्रवाई की गई, जिसमें राजस्व विभाग की करोड़ों के मूल्य की भूमि अतिक्रमण से मुक्त कराई गई। औद्योगिक क्षेत्र कंजना में लगभग 1.5 बीघा जमीन पर हुए अतिक्रमण की शिकायत कलेक्टर पंकज जैन को प्राप्त हुई थी, जिसको कलेक्टर महोदय द्वारा TL की बैठक में प्रमुखता से रखा गया था और संबंधित अधिकारियों को अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई करने के निर्देश भी दिए गए। वहीं नवीन गल्ला मंडी स्थित शासकीय भूमि पर पिछले कई महीनों से अवैध अतिक्रमण कर लिया और अवैध शराब की सूचना समय समय पर अधिकारियों को प्राप्त हो रही थी। 2 माह पूर्व भी अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई करने के प्रयास किए गए थे, लेकिन विरोध के कारण अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो पाई थी। लेकिन कल अतिक्रमणकारियों को पूर्व सूचना देकर आज स्वयं के द्वारा अतिक्रमण न हटाने पर राजस्व विभाग के द्वारा पुलिस विभाग के सहयोग से बड़ी कार्रवाई की गई और करोड़ों के मूल्य की शासकीय भूमि अतिक्रमण से मुक्त कराई गई। उक्त कार्रवाई के बीच देहात थाना प्रभारी द्वारा आदतन अपराधी पप्पू लोधी के खिलाफ जिला बदर की कार्रवाई की गई, जिस पर पूर्व में भी कई मामले दर्ज थे। पुलिस के मिली सूचना के आधार पर पिछले कई दिनों से नवीन गल्ला मंडी के सामने अवैध रूप से शराब की तस्करी कर रहा था।
प्रयास हम लोग 2 महीना पहले भी किए थे, जिसमें कि मंडी गेट के सामने जितने भी अतिक्रमण थे उनको हटा दिया गया था, किंतु रोड पे जो अतिक्रमण किए हुए ये थे वो लोग उसमें विरोध कर रहे थे, तो उस समय हटाने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। तो आज उसी अभियान के तहत मंडी के सामने जो सड़क है उस पर जो अतिक्रमण किए थे उनको हटाया गया, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी शराब वराब बेचने का भी धंधा चल रहा था, इसलिए हटाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि एक ऑफिस के सामने अवैध धंधा हो रहा है वो उचित नहीं है।
शासकीय भूमि सर इंदिरा आवास।
करा करके निर्देशित किया था कि अतिक्रमण हटाया जाए। उस संबंध में पटवारी रिपोर्ट के आधार पर तहसीलदार के यहाँ प्रकरण दर्ज किया गया था। उसमें 1-2 दिन पहले तहसीलदार ने बेदखली आदेश पारित कर दिया था। उसके बाद कल हम तहसीलदार जाकर उनको सामने समझा दिए थे कि इसमें आपको अतिक्रमण मुक्त करना पड़ेगा। उसी क्रम में आज हम लोग गए थे अतिक्रमण हटाने के लिए, जिसमें 5-6 टपरेनुमा घर बने हुए थे, उसे हटा दिया गया। एक इंदिरा आवास योजना के तहत घर बना हुआ था, इसका कब्जा प्राप्त कर लिया गया है ताकि भविष्य में उसका कोई शासकीय उपयोग किया जा सके। लगभग वो ज़मीन 1 करोड़ से 1.5 करोड़ के आसपास थी।
VOICE OF RIGHTS के लिए गंजबासौदा से दीपेश जैन की रिपोर्ट।